Hello students, welcome to New Era Maths Classes. आज हम rectification चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे, यानी फर्स्ट एक्सरसाइज हम स्टार्ट कर रखी है हमने, उसी के कुछ क्वेश्चंस और करते हैं ट्राई। और जो बच्चे क्वाड्रेचर की डिमांड कर रहे हैं चैप्टर टेंथ, वो भी मैं आपको जल्दी करवाने वाली हूँ। कल या परसों में आपको जो वीडियो उसके भी मिल जाएगी, ठीक है। तो इनको साथ साथ लेके चलते हैं। कई बच्चे rectification की डिमांड करते हैं और कई बच्चे क्वाड्रेचर की डिमांड करते हैं, इसलिए हम इनको साथ साथ ही लेके चलते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको गिवन है, third example, show that the length of the loop of the curve three a y square equal to x into x minus a square is four a by root three. Length of the loop आपको फाइंड आउट करना है और वो हमें क्या निकालना है, four a by root three होना चाहिए। तो अभी आपको कुछ नहीं पता है कि इसका जो है वो डायग्राम, यानी कि अगर मैं इसको ट्रेस करना चाहूँ तो अभी आपको यहाँ पे जैसे हमने सेवन चैप्टर में किया है, हमें नहीं पता इसका डायग्राम कैसा बनना है, इसलिए आपको पहले इसकी tracing करनी पड़ेगी, है ना। तो फटाफट से इसकी tracing करते हैं, एक रफ सा स्केच बनाते हैं। सबसे पहले हम सिमेट्री चेक करते हैं। Y की इवन पावर होती है तो जो हो सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस होता है, और अगर y की x की इवन पावर होती है तो symmetrical about y axis. Origin पे भी चेक करना होता है हमें कि ओरिजिन के सिमेट्रिक है कि नहीं है, तो हम क्या करते हैं, x को माइनस एक्स से चेंज करते हैं और y को माइनस वाई से चेंज करते हैं। अगर हमारी इक्वेशन वही रहती है, चेंज नहीं होती, तो वो ओरिजिन के सिमेट्रिक बनता है, है ना। चलिए यहाँ पे देखते हैं, सिर्फ y की यहाँ पे अगर इवन पावर है तो केवल x axis के सिमेट्रिकल आएगा। और अगर मैं ये वाला रूल भी चेक करती हूँ तो जैसे आप x को माइनस एक्स से चेंज करेंगे यहाँ पे चेंज हो जाएगी इक्वेशन। इसलिए जो curve है, curve symmetrical about only x axis. यहाँ पे मैं आपको जो है वो वर्बली बताऊंगी, लिखूंगी बहुत कम, ठीक है। सेकंड सेकंड हमें क्या चेक करना है भाई, ओरिजिन से पास कर रहा है या नहीं कर रहा। आप x और y को जीरो पुट करके देखिए, x और y को जीरो पुट करते हैं, जीरो इक्वल टू जीरो, है ना। या फिर आप ये भी चेक कर सकते हो कि कोई भी कांस्टेंट टर्म इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, तो यहाँ पे कोई कांस्टेंट टर्म नहीं है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे सबके साथ x जाएगा, ऑलराइट। तो ये curve जो है किससे पास कर रहा है, ओरिजिन से। Curve passes through origin. अगर ओरिजिन से पास करता है तो हमें और tangent at origin find out करना होता है। और अगर जो curve ओरिजिन से पास कर रहा है, टेंजेंट एट ओरिजिन कैसे निकालते हैं, लोएस्ट डिग्री टर्म को इक्वल टू जीरो पुट करके। अब लोएस्ट डिग्री टर्म यहाँ पे थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लीजिए, three a y square is equal to x into x square plus a square minus two a x. अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ तो सबसे छोटी डिग्री x की आएगी जब मैं इसको ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूँ, okay. Then tangent at origin, is a square x equal to 0, that means x equal to 0। और x equal to 0 कौन सी लाइन होती है? Y axis, means y axis is a tangent at origin. Okay, next asymptote. इसके अगर हम कांस्टेंट, जो हाईएस्ट डिग्री के कोएफिशिएंट चेक करेंगे तो कांस्टेंट आ रहे हैं। ओके, आप एसिम्प्टोट यहाँ पे आप वैसे भी खुद ट्राई करके देख सकते हो। और ऑब्लिक एसिम्प्टोट हम जैसे निकालते हैं, मैं Curve tracing में भी आपको बता चुकी हूँ और एसिम्प्टोट के चैप्टर में भी। हाईएस्ट डिग्री टर्म्स के कोएफिशिएंट्स यहाँ पे कांस्टेंट्स हैं, तो ना ही पैरेलल एक्स एक्सिस होगा ना ही पैरेलल वाई एक्सिस होगा। ओके, इसके बाद आपको क्या करना होता है, एक्स को 1 पुट करना होता है, वाई को एम पुट करना होता है। वहाँ से एक आप एम की वैल्यू निकालेंगे और अगर एम की इमेजिनरी वैल्यू आती है तो ऑब्लिक एसिम्प्टोट भी नहीं आता है। तो इस Curve के लिए कोई भी एसिम्प्टोट नहीं आएगा, no asymptotes. Okay, fourth is, fourth हम देखते हैं कि इसका रीजन कहाँ से कहाँ तक है। जि-, जैसे आप Curve tracing में क-, जो ट्रेस करते हो एज इट इज करने की जरूरत नहीं है, मेन मेन पॉइंट आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप में आप इसकी लिमिट्स फाइंड आउट कीजिए। लिमिट्स कैसे निकालनी है, अगर मैं y को 0 लेती हूँ, if y is equal to 0 then x into x minus a square is equal to 0, means x की वैल्यू क्या आ रही है यहाँ से 0 एंड ए। तो ये जो Curve है वो एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे मीट कर रहा है, किस पे, x zero, sorry, x zero a curve meets x axis at 0 0 and 0 a 0। X की वैल्यू a है और y की 0, तो x axis को दो पॉइंट पे मीट करेगा, है ना। अब हम देख लेते हैं कि Curve y axis को कहाँ कहाँ पे मीट कर रहा है। तो मैं यहाँ पे लेती हूँ x is equal to 0, जैसे ही x की वैल्यू 0 ली मैंने, y की वैल्यू 0 आएगी। x को 0 पुट करते ही y 0, अदर वैल्यू कोई है ही नहीं y की, सिर्फ 0 आ रही है। इसका मतलब जो Curve है y axis को केवल ओरिजिन पे मीट कर रहा है, ओरिजिन पे। और ये हम निकाल भी चुके हैं कि y axis इसके लिए टेंजेंट बन रहा है, अ, ये रहा tangent at origin, y axis इसका टेंजेंट बन रहा है, इसलिए यहाँ पे हम बताएंगे कि Curve meets y axis at origin, origin पे ही मीट करेगा और कहीं भी इसको मीट नहीं करेगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट में हम चेक करते हैं कि इसका रीजन क्या आएगा। रीजन मतलब कहाँ, अ, पॉजिटिव डायरेक्शन में या नेगेटिव, क्योंकि इससे हमने तो सिर्फ ये पता किया है ना कि सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस है। अब हमें ये नहीं पता कि सिर्फ पॉजिटिव डायरेक्शन में या नेगेटिव डायरेक्शन में भी आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए left hand side is always positive, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वाई स्क्वायर है लेफ्ट हैंड साइड पे और ये टर्म हमेशा पॉजिटिव रहेगी, चाहे वाई की नेगेटिव पॉजिटिव वैल्यू पुट कीजिए। और left hand side equal to किसके है? राइट हैंड साइड के। अगर लेफ्ट हैंड साइड पॉजिटिव है, left hand side is always positive, So right hand side must be positive, right hand side भी पॉजिटिव ही रहेगी, ठीक है, क्योंकि left hand side equal to right hand side है। सो राइट हैंड साइड अगर हमारी पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब x must be positive. X की वैल्यू केवल पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव नहीं हो सकती, इसलिए हमारा जो Curve है वो वाई एक्सिस के राइट हैंड साइड पे ही रहेगा, लेफ्ट हैंड साइड पे नहीं जाएगा, है ना। देखिए कैसे ड्रॉ करना है, आप इसको ट्रेस कर सकते हो, और क्योंकि आप सेवन चैप्टर कर चुके हो इसलिए आपको लूप का भी आइडिया हो जाना चाहिए। इसके बाद हमें tangent at zero, at A zero पे निकालने की जरूरत नहीं, जैसे कि हम इस पॉइंट पर टेंजेंट फाइंड आउट करते थे कि लूप की जो है वो, अ, किस टाइप का आएगा, तो आपको पता है कि लूप इस टाइप का ही होता है, है ना। तो यहाँ से ये पॉइंट और ए जीरो, एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे मीट कर रहा है, जीरो जीरो, वाई एक्सिस को केवल एक पॉइंट पे मीट कर रहा है और सिमेट्रिकल अबाउट है एक्स एक्सिस के, तो यहाँ से ये कुछ इस तरह से बन जाएगा। ऑलराइट, और ये हमारा टेंजेंट का काम कर रहा है, कौन, वाई एक्सिस। इसलिए जो rectification में आपको tracing करनी है वो आपको इस, इतने तरीके, इतने ही करने से काम चल जाएगा। ओके, यहाँ पे सिर्फ आपको क्या पता होना चाहिए कि लिमिट्स हमने क्या फाइंड आउट किया है। लिमिट है मेरे पास x की लिमिट जीरो टू ए, मुझे arc length चाहिए तो यहाँ से लेकर यहाँ पे ये आपको arc length फाइंड आउट करनी है। जितनी आर्क एक्स एक्सिस के अबव है उतनी ही आर्क एक्स एक्सिस के बिलो साइड में है। ओके, तो यहाँ से मैं क्या चेक करती हूँ कि मेरे पास arc length आती है s is equal to two time, two time लेंगे क्यों, क्योंकि मैं इस तरफ इसके निकाल लेती हूँ और इसका डबल करेंगे तो पूरी arc length आ जाएगी इसकी लूप की, है ना। ये हमारे पास क्या बनता है, loop. Two time of zero to A, क्या फॉर्मूला था भाई, टू प्लस, अगर मैंने एक्स एक्सिस की लिमिट ली है ना तो आपको यहाँ पे d y by d x लेके चलना है, square with respect to x integration करना है। ऑलराइट, अब तुम्हें मेन वैल्यू चाहिए d y by d x की, वहाँ से आप जो इक्वेशन दे रखी है उसको सॉल्व करते हैं। Three a y square is equal to x into x minus a square. यहाँ से आपको डेरिवेटिव करना है, differentiate with respect to x, इसका डिफ्रेंशिएशन करते हो, देन थ्री ए यानी कि सिक्स ए वाई, वाई का हो जाएगा d y by d x, और यहाँ पे अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो you into we apply कर सकते हो, है ना। एक्स का वन डेरिवेटिव, यहाँ से x minus a square as it is plus x into two into x minus a, ठीक है, क्योंकि दो पावर आगे आ जाएगी और इसका डेरिवेटिव बेस का करेंगे वन हो जाएगा, है ना। चलिए भाई, यहाँ से d y by d x की वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है। X माइनस ए मैं कॉमन ले लेती हूँ और यहाँ पे टर्म आ जाएगी x minus a plus two x, x minus a common, यहाँ पे x माइनस ए, यहाँ से कॉमन, यहाँ से टू एक्स आ जाएगा, है ना, divide by six a y.
अब हमें y की वैल्यू चाहिए यहाँ से। Y की वैल्यू मैं कहाँ से फाइंड आउट करूँ? इसी से फाइंड आउट करनी पड़ेगी क्योंकि मुझे पूरा फंक्शन जो है वो x में चाहिए राइट हैंड साइड पे, है ना। तो y की वैल्यू आप यहाँ से फाइंड आउट कीजिए और यहाँ पे पुट करते हैं x minus a, this is three x minus a divide by six a into, अगर मैं y की वैल्यू निकालती हूँ यहाँ से, this is under root of x into x minus a square divide by three a. ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि ये स्क्वायर क्वांटिटी है, अंडर रूट से कैंसिल, x माइनस ए से x माइनस ए कैंसिल, ये तो इससे कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ से क्या टर्म आएगी, सिक्स बाय ये रूट थ्री है ना, तो ये आ जाएगा, पहले न्यूमरेटर लिखते हैं three three x minus a divide by six a into root three a, इसको न्यूमरेटर में लिख लेते हैं पहले, और सिक्स ये पूरे का रूट है ये, और यहाँ से आ जाएगा रूट ऑफ एक्स। क्लियर, इसको हम सॉल्व करते हैं अभी। तो यहाँ से आ जाएगी भाई d y by d x की value, d y by d x is equal to, और मुझे इसका स्क्वायर भी चाहिए क्योंकि जो फॉर्मूला है हमारे पास यहाँ पे इसका स्क्वायर करना है, तो आप स्क्वायर भी डायरेक्ट कर ही लीजिए। स्क्वायर करते हैं तो यहाँ से आ जाएगा three a divide by thirty six a square three x minus a square divide by x, root cancel. Okay, तो ये वैल्यू आ जाती है d y by d x के स्क्वायर। करेंगे फॉर्मूले में, ये हम ले लेते हैं first equation, put in first, then s is equal to two time zero to a root of one plus, इसको आप ए से कैंसिल कर दीजिए और यहाँ से आ जाएगा ट्वेल्व, मीन्स ये बनेगा आपके पास three x minus a square divide by twelve a x. इसको सॉल्व करते हैं, मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ यहाँ पे, सॉल्व करने के बाद आपके पास आएगा और यहाँ से ये रिजल्ट आ जाएगा आपके पास, यानी इसकी कैलकुलेशन मैंने डायरेक्ट लिख दी यहाँ पे। इसका आपको इंटीग्रेशन करना है root three a zero to a, इसको आप कैसे करेंगे, three x upon root x plus one a upon root x d x, this is equal to root three a integration of three root x हो जाएगा ये, और a by a into x की power minus half d x, इसका आप इंटीग्रेशन कर सकते हो। जीरो टू ए लिमिट चल रही है, रूट थ्री ए एक्स का, रूट एक्स का integration is a three by two divide by three by two, limit इकट्ठा अप्लाई कर लेते हैं, a x raise to power half divide by half, और लिमिट अप्लाई करनी है जीरो टू ए। ओके, यहाँ से कैलकुलेशन कीजिए, ये आ जाएगा आपके पास थ्री से three cancel, two one by root three a टू यहाँ पे ए पुट कर ले, a raise to power three by two divide by one plus two a a raise to power half minus zero रखेंगे तो जो वो लोअर लिमिट हमारी कंप्लीट जीरो आ जाएगी। तो इसको सॉल्व कीजिए, इसका जो आंसर आएगा this is the length of this loop. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Show that the length of the curve x square into a square minus x square equal to a eight a square y square is pi a root two. Length of the this curve की लेंथ जो है वो ये आपको प्रूव करनी है, है ना। मतलब हमें आर्क की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले आपको देखना है कि आर्क कहाँ से कहाँ तक है, किस शेप में हमारा कर्व बन रहा है, है ना। चलिए इसको ट्रेस करते हैं। सबसे पहले आप सिमेट्री चेक करते हो, यहाँ पे एक्स के और वाई के दोनों की इवन पावर है। So curve is symmetrical about x and y axis both, दोनों के सिमेट्रिकल बनेगा। ओके, नेक्स्ट इज, नेक्स्ट हमें क्या चेक करना होता है, क्या कर्व ओरिजिन से पास कर रहे हैं, तो x को y को जीरो पुट कीजिए, left hand side equal to right hand side आ जाएगा। इसका मतलब कर्व ओरिजिन से पास कर रहा है। और सेकंड मेथड क्या है कि इसके अंदर कोई कांस्टेंट टर्म नहीं होनी चाहिए, है ना। तो यहाँ से जो कर्व है हमारा, curve is curve passes through origin, origin से पास कर रहा है। थर्ड हम एसिम्प्टोट चेक करेंगे, और एसिम्प्टोट आपको ऑलरेडी आता है चेक करना कि इसका एसिम्प्टोट एग्जिस्ट करता है नहीं करता है। जिन बच्चों ने एसिम्प्टोट अभी तक वीडियोस नहीं देखी है वो फोर्थ चैप्टर की वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। वो मैं करवा चुकी हूँ एसिम्प्टोट का चैप्टर। और यहाँ से इस कर्व के लिए कोई एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करेगा, coefficient of highest degree of x and y are both constant, ठीक है। There is no asymptote. Alright, fourth is limit find out करते हैं। लिमिट कैसे, y को जीरो पुट कीजिए, if y equal to zero then x square into a square minus x square equal to zero. अगर मैं यहाँ पे y को जीरो पुट करती हूँ तो ये इक्वेशन मेरी इक्वल टू जीरो आ जाएगी। यहाँ से x square equal to zero या फिर a square minus x square equal to zero. X की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो यहाँ पे, या फिर x square equal to a square and x is equal to plus minus a. इसका मतलब ये जो कर्व है वो एक्स एक्सिस को थ्री पॉइंट पे मीट कर रहा है। कहाँ कहाँ पे, it meets x axis at zero zero, ए ज़ीरो और माइनस ए ज़ीरो पे। अगर मैं एक्स को ज़ीरो पुट करती हूँ तो वाई मेरा ज़ीरो आता है। X equal to zero implies that y equal to zero. इसका मतलब y axis को केवल और केवल ज़ीरो पे मीट करेगा curve. Okay, it meets y axis at zero zero, only origin पे मीट कर रहा है ना। अच्छा जी, जो राइट हैंड साइड है हमारे पास ये हमेशा पॉजिटिव रहने वाली है क्योंकि y की इवन पावर है यहाँ पे। ऑलराइट, ये अगर पॉजिटिव है तो लेफ्ट हैंड साइड भी हमारी पॉजिटिव रहेगी। That means x square into a square minus x square is greater than equal to zero, implies that a square, x square तो ऑलरेडी पॉजिटिव है ही क्योंकि यहाँ पे एक्स की स्क्वायर वैल्यू है ना, तो हम यहाँ से हम लिख सकते हैं कि a square minus x square भी हमेशा पॉजिटिव रहेगा। दैट मीन्स एक्स स्क्वायर, आप इसको इधर ले जा सकते हैं, x square less than equal to a square, और एक्स की वैल्यू लाई करेगी minus a to a, means हमारा Curve जो है इन लिमिट्स के बीच में ही एग्जिस्ट करेगा। ऑलराइट, ये भी हमने पता कर लिया कि एक्स एक्सिस को कहाँ कहाँ पे मीट कर रहा है, ए ज़ीरो और माइनस ए ज़ीरो पे मीट। ऐसे लिमिट्स पता चल जाती हैं। और जो हमने यहाँ पे बताया था कि Curve ओरिजिन से पास कर रहा है, तो आप tangent at origin find out कर सकते हो लोवेस्ट डिग्री टर्म को इक्वल टू जीरो पुट करके, है ना। तो लोवेस्ट डिग्री टर्म क्या क्या आ रही है यहाँ पे, लोवेस्ट डिग्री टर्म अगर मैं इसको सॉल्व करती हूँ यहाँ से a square into x square और यहाँ से आएगी ये, तो ये बन रहा है x square into a square minus eight a square y square equal to zero. ठीक है, क्योंकि इसके, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे इसकी पावर फोर जाएगा, तो लोवेस्ट डिग्री टर्म यहाँ पे है स्क्वायर की। ओके, तो इसको हम इक्वल टू जीरो पुट करके यहाँ से टेंजेंट फाइंड आउट करते हैं। देन ए स्क्वायर कॉमन निकाल के कैंसिल कर दीजिए, y eight y square is equal to x square means y is equal to plus minus one by root two x. ये दो टेंजेंट आ जाते हैं जो इस Curve पे ओरिजिन पे टेंजेंट आप ड्रॉ कर पाओगे, है ना। मतलब y is equal to one by root two x and y is equal to minus one by root two x. ठीक है, ये क्या आ जाती है, कौन सी लाइन है जो ओरिजिन से पास करती है। तो अभी आप इसको ट्रेस कर सकते हैं, एक्स एक्सिस को थ्री पॉइंट पे मीट कर रहा है, कहाँ कहाँ पे, a zero and minus a zero पे। ओके, इसके बाद जो आपने ओरिजिन पे टेंजेंट फाइंड आउट किए हैं ये हम टेंजेंट ले सकते हैं। इस पॉइंट को थोड़ा सा इधर लिख देती हूँ। ये जो लाइंस ओरिजिन से पास करेगी ये पॉजिटिव डायरेक्शन में और ये नेगेटिव वाली लाइन, ये टेंजेंट है एट ओरिजिन, मीन्स ये Curve को यहाँ पे इसको टच कर रहे हैं ना। और वाई एक्सिस को Curve केवल ओरिजिन पे मीट कर रहा है, ये भी हम निकाल चुके हैं। सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, यानी एक्स एक्सिस के जितना अबव है उतना ही बिलो है, और वाई के जितना राइट में है उतना ही लेफ्ट में है, है ना। तो यहाँ से क्या बनेगा भाई, This is a loop, ऐसा इधर बनेगा और इसी तरह से ये बनेगा यहाँ पे, ठीक है। इसमें हम जो हमने Curve tracing में किया था उसमें केवल हम एक पॉइंट नहीं निकाल रहे हैं। वैसे तो इतने क्वेश्चन से आइडिया आ जाता है आपको कि Curve किस तरह से ट्रेस जाएगा। यहाँ से सिर्फ हमें क्या नहीं फाइंड आउट किया है कि हम क्या निकालते थे कि इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे इन दोनों को ओरिजिन पे शिफ्ट करके हम यहाँ पे टेंजेंट फाइंड आउट करते थे, है ना। और एक स्पेशल पॉइंट जिससे आपको थोड़ा सा ये आइडिया जाता है कि आपको वाई एक्सिस पे कितना लेके जाना है, कि यहाँ पे कितनी वैल्यू आनी चाहिए, वो हम d y by d x को इक्वल टू जीरो पुट करके और हम यहाँ पे टेंजेंट निकालते हैं ना। तो, अ, आई थिंक इतने से आपको काम चल जाएगा इन rectification. अगर Curve tracing में ये क्वेश्चन आता है तो आपको कंप्लीट निकाल के दिखाना पड़ेगा, हर एक पॉइंट वहाँ पे डिस्कस करना पड़ेगा, सिक्स के सिक्स पॉइंट। ऑलराइट, चलिए भाई, अभी हमें क्या चाहिए, इसकी arc length, यानी कि ये कंप्लीट और इधर से ये वाली, ठीक है। तो जितनी arc length ये है उतनी ही ये वाली, ऐसे ही ये और यानी कि हमारे पास चार सेम, अ, यहाँ पे पोर्शन मिल जाते हैं, this plus this plus this and plus this. तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ कि एक पोर्शन की लेंथ ले लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की लिमिट कितनी है एक्स की, जीरो टू ए। तो अगर मैं arc length निकालती हूँ of this loop, then one, uh, sorry, one by four नहीं, four into zero to a under the root of one plus d y by d x whole square d x. Clear भाई? तो यहाँ से मैं क्या करना है, फोर टाइम ले लेना है, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास फोर सेम आर्क है। ओके, क्योंकि लिमिट हमें पता है एक्स एक्सिस पे जीरो टू ए, तो यहाँ पे फोर टाइम किया हमने, one plus d y by d x whole square into d x. अब यहाँ पे आपको सॉल्व करना है d y by d x की value, eight a y square is equal to x square into a square minus x square. With respect to x derivative कीजिए, आगे कैलकुलेशन शायद आप कर सकते हो, इजी है। यहाँ पे आपको इंटीग्रेशन बिल्कुल आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप पुट करेंगे d y by d x square की वैल्यू। जैसे आप यहाँ पे d y by d x find out करते हो, एक स्टेप में बता रही हूँ आपको, sixteen a y d y by d x is equal to, इसको you into we apply कीजिए, माइनस टू एक्स यहाँ पे plus a square minus x square into two x, x square का डेरिवेटिव टू एक्स हो जाएगा। यहाँ से आप कॉमन निकालिए, कॉमन आ रहा है टू एक्स, ऑलराइट, और ये जो टर्म आएगी डिवाइड में जाएगी, मीन्स यहाँ से टू एक्स अगर मैं कॉमन लेती हूँ, then minus x square plus x square and this is minus x square. Okay, Divide by sixteen a y. यहाँ पे आपको y की वैल्यू पुट करनी है इस टर्म से फाइंड आउट करके। आप यहाँ पे इसको डिवाइड करके अंडर रूट करेंगे। यहाँ पे आपको पूरा फंक्शन x में चाहिए, ठीक है। तो इस यहाँ पे वैल्यू y की वैल्यू पुट कीजिए, उसके बाद dy by D x की वैल्यू का स्क्वायर हमें यहाँ पुट करना होता है, फिर हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं। ओके, तो इसको आप आगे प्रोसीड कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन फिफ्थ देखिए भाई, find the perimeter of the loop of the curve nine a y square equal to x minus two a into x minus five a square. ये आपको Curve की क्वेश्चन गिवन है और इसको आपको क्या करना है, पैरामीटर फाइंड आउट करना है लूप का। That means आपको arc length इसकी फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको ट्रेस करते हैं। First point symmetrical, symmetry check करते हैं हम। Then क्योंकि y की इवन पावर है सो ये Curve जो है सिमेट्रिकल अबाउट x axis होगा। X की ओड पावर है, यहाँ से ओपन करेंगे x square into x is x cube हो जाएगा, और x की इवन पावर आ रही है तो सिमेट्रिकल अबाउट जो y axis नहीं होगा। और अगर ओरिजिन के देखेंगे तो x को माइनस एक्स से y को माइनस वाई में चेंज कीजिए, अगर इक्वेशन चेंज नहीं होती तो ओरिजिन के होता है ना। तो यहाँ पे जो हमारे पास है ये Curve है symmetrical about, about x axis. Okay, second हमें क्या चेक करना है, क्या Curve ओरिजिन से पास कर रहा है, y को जीरो पुट करते हैं, x को भी जीरो पुट करते हैं। Then left hand side zero आ रही है, बट राइट हैंड साइड क्या आ रही है, minus two into minus five a square, means any constant value हमारे पास आ रही है ना। तो यहाँ से क्या पता चल जाएगा कि curve does not pass through origin, origin से पास नहीं करेगा। And third is asymptote check कर सकते हो, एसिम्प्टोट भी इसके एग्जिस्ट नहीं करेंगे, no asymptotes. Fourth limit find out कीजिए, y को जीरो पुट करते हैं। अगर आप एसिम्प्टोट ना भी इसमें अगर आप ना भी देखें, ओनली एसिम्प्टोट किसमें, rectification में, तो भी आप Curve जो हो ट्रेस कर सकते हो। Put y is equal to zero, y को हमने जीरो लिया है यहाँ से, तो left right hand side equal to zero, यानी x minus two a into x minus five a square equal to zero. यहाँ से x की दो वैल्यू आएंगी, two a and five a. That means curve meets at x axis, इसको मैं फर्स्ट इक्वेशन ले रही हूँ, यानी curve meets x axis at two a zero and five a zero. X axis को दो पॉइंट पे कट कर रहा है। नेक्स्ट हमें क्या चेक करना है, जो Curve ओरिजिन से पास करता है उस पर हम क्या फाइंड आउट करते हैं, टेंजेंट एट ओरिजिन। अब ये Curve ओरिजिन से पास नहीं कर रहा, इसलिए हमें यहाँ पे जिन पॉइंट पे एक्स एक्सिस को कट कर रहा है उन पॉइंट्स पे आपको, अ, टेंजेंट देखना पड़ेगा। इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे, अ, इसको ओरिजिन पे शिफ्ट कीजिए। ओके, तो यह सबसे पहले हम शिफ्ट करते हैं, shift two A zero at origin. एक पॉइंट मैं कर लेती हूँ, एक आप खुद कीजिएगा, है ना। तो टू ए जीरो को अगर ओरिजिन पर शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास नया जो एक्सिस आएगा किसके इक्वल होगा, x minus two a and y is equal to y minus zero. यहाँ से आप स्मॉल एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो, x is equal to capital X plus two a और small y is equal to capital, uh, capital Y, है ना। तो ये वैल्यू उठाइए और फर्स्ट इक्वेशन में पुट करते हैं। Nine a y square means capital Y square is equal to x, x is x plus two a minus two a into x plus two a minus five a square. Nine a y square is equal to x, two a से two a cancel, into x minus three a square. क्या ये Curve ओरिजिन से पास कर रहा है? हमें एक्स और वाई को जीरो पुट करना है, दोनों साइड इक्वल टू जीरो आ रही है। दैट मीन्स ये Curve अब हमारा ओरिजिन से पास कर रहा है और हमें यहाँ से क्या निकालना है कि टेंजेंट एट ओरिजिन। अब हम फाइंड आउट कर सकते हैं टेंजेंट एट ओरिजिन। यहाँ पे आप लिखेंगे कि this is passes, passes through origin, ठीक है। Therefore tangent at origin, tangent at origin. Lowest degree term देखिए, यहाँ पे लोवेस्ट डिग्री टर्म क्या आ रही है, जब आप यहाँ से, अ, इसका स्क्वायर ओपन करेंगे, a square plus b square plus two a b, है ना, तो जो बी स्क्वायर की टर्म और एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे सबसे, अ, छोटी डिग्री की टर्म आएगी, यानी कि minus, uh, three a square into x is equal to zero, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा x equal to zero, that means x की वैल्यू पुट कीजिए, एक्स क्या था, capital X, x minus two a, that is x minus 2a is equal to 0 and x is equal to 2a. X is equal to 2a line ये हमें मिल जाता है टेंजेंट किस पॉइंट पे, टू ए जीरो पॉइंट पे। अ, अगर मैं इसको ट्रेस करना स्टार्ट करती हूँ, ये मैं टू ए ले लेती हूँ और two a three four five, this is a two a and five a. तो टू ए पे हमने टेंजेंट फाइंड आउट कर लिया है और क्या है ये x equal to two a, तो x equal to two a line कैसे जाएगी, जो टू ए पॉइंट में से होकर जाती है, यानी पैरेलल टू वाई एक्सिस, है ना। ये लाइन हो जाएगी x equal to two a.
ओके, इसके बाद आपको जो सेकंड पॉइंट है इसको भी ओरिजिन पे शिफ्ट करके और हमें यहाँ पे टेंजेंट यानी कि इस पॉइंट पे भी टेंजेंट निकालना है। मीन्स एक्स को, चलो मैं करवाई देती हूँ इसको, एक्स को आप लेके चलेंगे एक्स माइनस फाइव है और वाई को लेके चलेंगे वाई माइनस जीरो, एंड आप पुट करेंगे इन द फर्स्ट इक्वेशन, यहीं पे कर रही हूँ शॉर्टकट से, nine a y square is equal to x, small x के प्लेस पे आपको क्या पुट करना है, एक्स प्लस फाइव है, तो यहाँ पे मैं एक्स प्लस फाइव ए करती हूँ, कैपिटल एक्स प्लस एंड यहाँ पे बच जाएगा थ्री ए, सॉल्व हो गया है ना, और यहाँ से फाइव ए कैंसिल, यहाँ से आ जाएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या किया है, इसको स्क्वायर दे रखा है ना। तो ये अगर ये ओरिजिन से पास कर रहा है, लोएस्ट डिग्री टर्म को आप इक्वल टू जीरो पुट कीजिए इधर, क्योंकि इसमें second degree lowest degree term आएगी, कब, जब मैं इसको मल्टीप्लाई करती हूँ थ्री ए एक्स स्क्वायर, तो यहाँ से टेंजेंट आएगा एट ओरिजिन पे y square is equal to three a y square x square, ठीक है। ये टेंजेंट यहाँ लिख रही हूँ मैं कि टेंजेंट एट ओरिजिन यानी कि हम फाइव ए पे चेक कर रहे हैं, three a x square. Y की वैल्यू निकाल लीजिए, y is equal to plus minus root three a x, and यहाँ पे अगर मैं वैल्यू पुट करती हूँ y, यहाँ से वैल्यू निकाल लेते हैं, y is a small y is equal to plus minus root three a, x की वैल्यू है x माइनस फाइव है। क्लियर भाई? तो यहाँ से जो आपको टेंजेंट मिल रहा है एट फाइव है, हमें क्या पता चल रहा है कि मेरे पास दो टेंजेंट आ रहे हैं, प्लस और minus, real and distinct tangent. इसलिए जो इसकी, इसका जो नेचर है और जिस पे आप टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हो, इन टेंजेंट से ही हमें पता चलता है ना कि इसका ओरिजिन का नेचर कैसा रहेगा। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, नॉड। ओके, और नॉड किस शेप में बनता है, इस शेप में बनता है। तो ये जो पॉइंट है ये हमारा यहाँ पे ऐसे कट करेगा कर्व का, और ये लाइन इसके लिए टेंजेंट बन रही है, इसका मतलब हमारे पास कर्व कुछ इस टाइप से जाना चाहिए जो इसको टच करेगा। ओके, वैसे तो ये ऐसे बनना है, अभी देखते हैं हमें और क्या क्या पॉइंट निकाल सकते हैं। अब हम थोड़ा सा रीजन डिस्कस कर लेते हैं इसका। जो फिफ्थ पॉइंट आप लेके चलोगे, fifth point is a region. Region में मतलब आप ये एक्स एक्सिस पे किस लिमिट से किस लिमिट तक यहाँ पे इसके लेफ्ट में बनेगा या राइट में बनेगा, जो भी है। जो हमारी इक्वेशन है कर्व की, लेफ्ट हैंड साइड पे टर्म है nine a y square and y square is always positive, ठीक है। Then left hand side is always positive, therefore right hand side must be positive. और अगर राइट हैंड साइड पॉजिटिव है, क्योंकि x minus five a square is a square quantity and ये भी पॉजिटिव रहेगी, तो ये राइट हैंड साइड पॉजिटिव कब बनेगी, कब? जब x माइनस टू ए भी पॉजिटिव होगा। क्लियर भाई? तो जो राइट हैंड साइड पे है x minus five a square, ये पॉजिटिव क्वांटिटी रहने वाली है। हमने कहा कि लेफ्ट हैंड साइड हमेशा पॉजिटिव रहेगी तो राइट हैंड साइड भी पॉजिटिव होनी चाहिए क्योंकि ये दोनों इक्वल है। ओके, और x माइनस फाइव ए का स्क्वायर है तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क पड़ेगा x माइनस टू ए पे, इसलिए ये राइट हैंड साइड पॉजिटिव तब बनेगी जब x माइनस टू ए की टर्म हमारी पॉजिटिव आ जाए। यहाँ से कंडीशन क्या आएगी, x greater than two a, means हमारा जो Curve है वो टू ए के राइट में रहने वाला है, है ना, लेफ्ट में नहीं जाएगा। सो, अब आप arc length इसकी फाइंड आउट कर सकते हो। रीजन हमें पता चल गया कि x के टू ए में यहाँ पे जो है वो इसके राइट हैंड साइड पे जाएगा और फाइव ए पे नॉट बना रहा है, इसलिए Curve की जो arc length है वो टू ए से फाइव ए आपको ये फाइंड आउट करनी है यहाँ तक। ओके, इसके बाद अगर x इन्फिनिटी तक जाएगा तो y भी इन्फिनिटी तक, इसलिए आगे इसकी ब्रांचेज जो है वो चलती रहेंगी, है ना। तो यहाँ पे हमें चाहिए dy by d x, nine a y square is equal to x minus two a into x minus five a square. ये आपको टर्म दे रखी है। यहाँ से आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे with respect to x, differentiate nine a two into eighteen कर लेते हैं, y d y by d x is equal to u into v apply कीजिए, x minus two a as it is, two into x minus five a plus x minus two a, इसका डेरिवेटिव करने वाले वन हो जाएगा, x minus five a square as it is. यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है, x minus five a common आ जाएगा और यहाँ पे जो टर्म बचेगी two x minus four a and यहाँ से x minus five a. Clear? X minus five a हमने कॉमन ले लिया है और टू से हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, एंड ये टर्म यहाँ पे एक टर्म आ जाएगी कॉमन और d y by d x is equal to divide कर लेते हैं eighteen a y square, y eighteen a sorry y, y square नहीं है वाई, और वाई की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर लेती हूँ, यहाँ से फाइंड आउट करते हैं वैल्यू। यहाँ से क्या आएगी, x minus two a x minus five a square divide by four a and इसका अंडर द रूट। ठीक है, ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास d y by d x की। अब पूरी टर्म हमारी किस में चल रही है, एक्स में आ रखी है। यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसका स्क्वायर, स्क्वायर इसके कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर रूट से स्क्वायर कैंसिल एंड ये टर्म इससे कैंसिल हो जाएगी। ओके, और यहाँ से अगर हम चेक करें तो three x minus nine a, three common ले लीजिए, three x x minus three a, ठीक है, क्योंकि ये नाइन ए आएगा यहाँ पे और यहाँ पे थ्री एक्स आ रहा है, तो थ्री कॉमन लेंगे तो x minus three a and root eighteen a, और इसको आप लिख दीजिए टू रूट ए, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। एंड यहाँ से जो टर्म आ रही है एक्स माइनस टू ए आ रही है। So this is value of d y by d x. और हमें पैरामीटर जो निकालना है उसके लिए क्या चाहिए, देखिए भाई लूप बन रहा है हमारा यहाँ से यहाँ तक, ये मैं ए पॉइंट ले लेती हूँ, ये मैं बी पॉइंट ले लेती हूँ, है ना। तो अगर मुझे ये, इसकी आर्क, इसकी लेंथ निकालनी है, this arc and this arc, क्योंकि ये सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस है, तो जितनी एक्स के ऊपर बन रही है उतना ही नीचे बन रहा है पोर्शन, है ना। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, two time of arc A B कर लेते हैं। So required parameter, parameter is क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन, लिमिट्स कहाँ से कहाँ तक लेंगे, एक्स वेरी कर रहा है टू ए से फाइव ए, है ना, तो limit two a to five a under root of one plus d y by d x square into d x. Okay, यहाँ से आप इसका स्क्वायर भी कर सकते हो, ये आ जाएगा थ्री, और अगर मैं यहाँ से स्क्वायर ले लेती हूँ direct d y by d x का square, then this is equal to square करेंगे तो वन बाय नाइन ए, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर कर रहे हो थ्री नाइन, और यहाँ पे ए आ जाएगा, ए स्क्वायर ए से कैंसिल, और यहाँ पे आएगा x minus three a square divide by x minus two a. Clear, ये वैल्यू आप पुट करेंगे यहाँ पे और एलसीएम वगैरह लेके सॉल्व करेंगे। इसके बाद जो वैल्यू आ रही है वो मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, x minus a two a to three a, this is, ये सॉल्व करने के बाद आएगा x minus a upon x minus two a, और इंटू चल रहा है two root a into two, ये आप मैच कर लेना। यहाँ पे आप वैल्यू पुट करेंगे, this is a five a, d y by d x square की वैल्यू ये वाली पुट करेंगे, एलसीएम लेंगे, सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा। इसके बाद आपको इसका इंटीग्रेशन करना है। अगर आपके पास अंडर रूट में क्वांटिटी है, सेम टर्म हम ऊपर बनाते हैं ना, न्यूमरेटर में चेंज कर लेते हैं इसको। कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं ए माइनस कर लेती हूँ, ए ही ऐड कर लेती हूँ। Okay, this is x minus two a, इसको आप लिख सकते हो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, one by root a, this is two a to five a x minus two a, ये टर्म हम ले लेते हैं यहाँ तक। Okay, this is x minus two a और इसके जो है x minus two a जो डिनोमिनेटर, और यहाँ पे लिख सकते हो इसको ए अपॉन, क्योंकि प्लस का रहेगा यहाँ पे, माइनस हमने इसके साथ ले लिया है, x minus two a and d x.
This becomes two a to five a, यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट जो न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाएगा x minus two a, and this becomes x minus two a raise to power minus half into d x. अब आप इसका इजीली इंटीग्रेशन कर सकते हो, लिमिट पुट करिए एंड यू कैन, uh, और एक चीज़ और, हाँ यहाँ पे हमने पैरामीटर किया टू टाइम करना किया नहीं है ना, two time the arc length of A B, okay, two time arc length of A B, ठीक है। तो टू यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना है, ये जो टू यहाँ पे चल रहा है, एंड यहाँ पे इसको आपको प्रोसीड करना है। इसके बाद इंटीग्रेशन करिए, लिमिट पुट करिए और आपका पैरामीटर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the length of the boundary of the region, ये रीजन है यहाँ पे, बाउंडेड बाय द Curve. आपको एक रीजन दिया गया है जो किससे बाउंडेड है, y equal to x square by two plus one, ये Curve की इक्वेशन है, and the lines y equal to x line जो ओरिजिन से पास करती है, x equal to zero line means y axis, और x equal to two जो पैरेलल टू वाई एक्सिस बनेगी x equal to two point पे, है ना। तो इससे आपका रीजन जो बाउंडेड है, तो सबसे पहले आप फिगर बनाइए यहाँ पे, अ, यहाँ पे देखिए y is equal to curve दे रखा है one by two x square plus one, देखते ही पता चल रहा है y linear x quadratic that means parabola बन रहा है, एंड, अ, ओरिजिन से पास नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे x और y को अगर मैं जीरो पुट करती हूँ तो जीरो इक्वल टू वन आता है, यानी कि दोनों साइड इक्वल नहीं आती है ना, zero not equal to one, so, uh, curve जो वो ओरिजिन से पास नहीं करेगा। सेकंड, साथ साथ अगर हम ड्रॉ भी करते हैं तो यहाँ से क्या आना चाहिए, वर्टेक्स क्या निकलेंगे इसके। अगर मैं x को जीरो लेती हूँ तो y की कितनी वैल्यू आ रही है, वन, ओके। तो y axis को या x zero किस पे होता है, एट अ y axis, okay. तो यहाँ पे जो आपका जीरो ये वन पॉइंट ले रही हूँ मैं, तो y one पे कट कर रहा है, यानी कि Curve जो है y को वन पे कट कर रहा है। नेक्स्ट is, अगर मैं y को जीरो लेती हूँ तो x की इमेजिनरी वैल्यू आती है, इसका मतलब ये जो Curve हो x axis को कहीं पे भी टच नहीं करेगा, ओके। तो पैराबोला हमारा किस टाइप से बनना चाहिए, कुछ इस तरह से बनना चाहिए, ठीक है, x equal to one और x equal to two, okay. Next देखते हैं y equal to x। y equal to x कौन सी लाइन होती है, जो ओरिजिन से पास करती है, यानी कि ये लाइन ये जा रही है y इक्वल टू एक्स, ठीक है। नेक्स्ट है x इक्वल टू जीरो, मतलब कि ये लाइन जो हमारी y एक्सिस है, ऑलराइट। एंड इसके बाद है x equal to two, means आपको जो है वो x इक्वल टू टू पे पैरेलल टू y एक्सिस ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है, ऑलराइट। अब देखिए यहाँ पे रीजन बाउंडेड क्या बन रहा है, जो इस कर्व से, ये हो गया कर्व, इससे मिलके और इस लाइन से और इस लाइन से और इस लाइन से मिलके बना है, ठीक है। तो इसको मैं ले लेती हूँ O A B and C. तो मुझे जो लेंथ चाहिए वो चाहिए ओ ए बी सी की, ओके। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि रिक्वायर्ड लेंथ क्या होनी चाहिए, O A plus A B plus B C plus O C, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये, है ना। तो ये हमें चाहिए इसकी जो लेंथ आपको फाइंड आउट करनी है। अब हम देखते हैं ओ ए आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। आपको ए के कोऑर्डिनेट्स पता है, यहाँ पे हमारा एक्स कितना है zero, y is a one, and यहाँ पे this is a origin zero and zero. Distance formula से आप ओ ए की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है A B, A B is a arc, है ना, कोई लाइन नहीं है ए बी, ए बी हमारी आर्क है। तो आर्क को हमें कैसे करना पड़ेगा, जैसे अभी तक हम जो अभी पीछे जो क्वेश्चन करते आ रहे हैं, arc length हम किससे कर सकते हैं, rectification आपको जो फाइंड आउट करना है ना। तो arc length के लिए हमें क्या चाहिए, अगर मुझे यहाँ से फाइंड आउट करना है length of A B, length of A B, then this is equal to किससे क्या फॉर्मूला बनेगा इसका, इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, एक्स वेरी कर रहा है। अच्छा जी, हमें ये पॉइंट पता होना चाहिए, एंड ये पॉइंट किसके इंटरसेक्शन से बन रहा है, parabola and x equal to two, ये लाइन है x इक्वल टू टू, ठीक है। तो मैं बी का अगर पॉइंट निकालना चाहूँ, बी का कोऑर्डिनेट निकालना चाहूँगी, तो क्या करेंगे, y is equal to x square by two plus one, ये पैराबोला की इक्वेशन दे रखी है और x equal to two line इसको इंटरसेक्ट कर रही है, मीन्स मैं यहाँ पे पुट करती हूँ x equal to two, y की वैल्यू मिल जाएगी हमें, ओके। पुट करेंगे यहाँ पे y is equal to four by two जो टू प्लस वन, यानी कि y आ जाएगा थ्री, तो ये पॉइंट आएगा टू थ्री पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं ए बी की लेंथ निकालूंगी तो मेरे पास क्या बन रहा है, y is equal to ये फंक्शन यानी कि कर्व की इक्वेशन दे रखी है, यहाँ से मैं फाइंड आउट करती हूँ d y by d x, this is two x by two, one zero हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, मीन्स एक्स। मुझे फॉर्मूले में क्या चाहिए, लिमिट आ रही है हमारी जीरो टू टू, एक्स की लिमिट ले रहे हैं, एक्स जो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक कौन कौन से वैल्यू पे वेरी कर रहे हैं, जीरो टू टू पे वेरी कर रहे हैं, है ना। तो zero to two under root of one plus d y by d x square d x, integration कर देंगे। यहाँ से मुझे ए बी की लेंथ मिल जाएगी। तो zero to two under the root of one plus d y by d x की वैल्यू पुट कीजिए, इज एक्स यानी कि x square is d x. Alright, अब यहाँ पे आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है और इसका इंटीग्रेशन करना है। ये आप किससे कंपेयर करेंगे, integration a square plus x square d x, इसका हम डिस्कस भी कर चुके हैं। A by two a square, sorry x by two होता है, a square plus x square plus a square by two log of x plus root a square plus x. इसी का आप सेकंड फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, x by two under the root of a square plus x square plus a square by two sine hyperbolic x inverse x. Okay, and यहाँ से अगर आप इसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे दिस फॉर्मूला, ए की वैल्यू यहाँ पे कितनी है one, means one by x by two one plus x square plus one by two sine hyperbolic inverse x. ठीक है, लिमिट अप्लाई करनी है आपको जीरो टू टू, तो इसको सॉल्व कर लेना। मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ यहाँ पे जो आंसर आ रहा है, this is root five plus half sine inverse two, sine hyperbolic inverse two. ये आ जाएगी arc length of A B, means हमें ए बी की वैल्यू मिल गई है। ओ ए की वैल्यू, ओ ए भी फाइंड आउट कर लेते हैं भाई। O A is a distance फॉर्मूले से, this under the root of zero minus zero square means zero, one minus zero square is a one, ये आ जाएगा वन। ठीक है, नेक्स्ट हमें चाहिए बी सी, बी के कोऑर्डिनेट आपने निकाल लिए, अब हमें सी के चाहिए। यहाँ पे एक्स कितना है, एक्स इज टू, ये पॉइंट है टू जीरो, और ये वाई लाइन जो है वो इक्वल टू एक्स, तो ये पॉइंट आ जाएगा टू एंड टू। अब यहाँ पे बी सी की लेंथ आप निकाल सकते हो, बी सी कितना बनेगा, B C is equal to under root of two minus two is a zero and three minus two plus three minus two square, this is also equal to one. Okay, और हमें क्या चाहिए और O C, O C is equal to two square, two minus zero is two square plus two square. ठीक है, means four four is eight, this is two root two. तो सभी की वैल्यू आपको मिल जाती है, सभी वैल्यू आप यहाँ पे पुट कीजिए। देन लेंथ कहाँ पे लिखें, यहाँ पे लिख देती हूँ।
इसको हम फर्स्ट इक्वेशन ले लेते हैं, put all these values in equation first, then required length is equal to O A, O A is one, one plus root five plus half sine hyperbolic inverse two, and इसके बाद हमें चाहिए value B C, B C is equal to one and O C, O C is equal to two root two. This is equal to two plus two root two plus root five plus half sine hyperbolic inverse two. ये है आपका क्वेश्चन सिक्स्थ और इस, ये इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है। Last example, show that in the catenary y equal to c cos hyperbolic x by c, the length of the arc from the vertex 0c to any point xy, any point दे रखा है xy is given by, means आपको इस Curve की लेंथ 0c से पॉइंट से लेके xy पॉइंट तक फाइंड आउट करनी है, वो हमारी ये आनी चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आपको कुछ Curve ड्रॉ नहीं करना, स-, आपको लिमिट्स गिवन है, Curve की इक्वेशन पता है, c cos hyperbolic x by c। Okay, यहाँ से हमें क्या चाहिए, dy by D x, हम डेरिवेटिव करते हैं, this is c sine hyperbolic x by c और एंगल का करेंगे तो वन बाय सी, सी से c cancel, means sine hyperbolic x by c. मुझे arc length चाहिए, required arc length is equal to integration zero to x. क्यों? क्योंकि जो पॉइंट है जीरो सी से एक्स वाई तक दे रखा है, तो अगर मैं एक्स की लिमिट लेती हूँ तो एक्स वेरी कर रहा है zero to x. Under the root of formula क्या होता है, one plus d y by d x square d x. Integration करेंगे with respect to x. This is zero to x under the root of one plus value put कीजिए, हमें स्क्वायर करना है ना, तो sine hyperbolic square x by c d x. मुझे प्रूव कर, यहाँ से सॉल्व करके मेरा ये आंसर आना चाहिए, है ना। This is equal to zero to x under root of cos hyperbolic square x by c dx, square से under root cancel, means this becomes 0 to x cos hyperbolic x by c dx, and इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, sine hyperbolic x by c और डिवाइड बाय एंगल का is a 1 by c, means c into sine hyperbolic x by c, और लिमिट चल रही है 0 to x, 0 to x। अगर हम x अप्लाई करेंगे तो यही रहेगा, 0 अप्लाई करें तो 0 हो जाएगा, दैट मीन्स इसकी वैल्यू आ जाएगी c into sine hyperbolic x by c। और यही आपको प्रूव करना था। S is equal to, इसको हम क्या लेके चलते हैं, arc length तो s से डिनोट करते हैं ना, s is equal to c sine hyperbolic x by c आ गया। अब आपको ये प्रूव करना है कि s square is equal to y square minus c square. S की वैल्यू कितनी आई है, c Sine hyperbolic x by c. मुझे एस स्क्वायर चाहिए तो मुझे यहाँ पे squaring both side, c square sine square x by c. किसका यूज हुआ है, वाई का। तो वाई कब बनेगा, जब यहाँ पे कॉस आ जाएगा, तो मैं साइन को ब्रेक करूंगी, यहाँ से साइन को ब्रेक करते हैं, दिस बिकम्स सी स्क्वायर, इसको ओपन करते हैं, कॉस में चेंज कर लेते हैं, cos hyperbolic square x by c minus one. C square से मल्टीप्लाई कीजिए, c square cos hyperbolic square x by c minus c square, ठीक है। यहाँ से स्क्वायर आप अगर हम यहाँ वैल्यू पुट करते हैं, c cos hyperbolic x by squaring both side करेंगे तो ये बन जाएगा y square and this is c square equal to चल रहा है एस स्क्वायर के, और यही आपको प्रूव करना था इन दिस सेकेंड फैक्टर, ठीक है। तो ये यहाँ तक ही करेंगे आज के लेक्चर में हम, यानी rectification की फर्स्ट एक्सरसाइज के एग्जाम्पल्स कंप्लीट हो गए हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपको जो rectification की वीडियो मिलेगी उसमें हम एक्सरसाइज भी सॉल्व करेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और चैप्टर कंप्लीट ही इंपॉर्टेंट है, तो हम एक्सरसाइज भी यहाँ पे ट्राई करेंगे। ओके, तब तक इसको ट्राई कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, and thank you for watching my video.